देखिए, उपचुनाव के का नतीजा बिल्कुल स्पष्ट है। माने जहां mokama में हमारी सीट थी, हम जीते। Gopalganj में भारतीय जनता पार्टी की सीट थी, वहां वो लोग जीते। लेकिन एक फर्क जो है साफ दिखाई देता है कि Gopalganj की जो जीत है वो इतना नैरो मार्जिन है, इतना कम का मार्जिन है, और पिछले चुनाव में पैंतीस छत्तीस हज़ार के मार्जिन से भारतीय जनता पार्टी जीती थी। वो उनकी मजबूत सीट है, पर एक बार के अलावा लगातार पांच बार वहाँ भारतीय जनता पार्टी जीतती रही है। वहाँ जो उनको उम्मीद थी उसके हिसाब से उनको जीत नहीं मिली। अब शहर का जो मतदाता था, वैश्य मतदाता, जिसको वो मानते हैं कि बंधुआ है हमारा, हमको जाएगा कहाँ, हमारे जो उम्मीदवार थे वो उसी समुदाय से आते थे, और शहर में जो इनको मार्जिन मिलना चाहिए था, जो उम्मीदें कर रहे थे, वो नहीं मिला। मतलब वैश्य वोट जो है वो हमारे उम्मीदवार को भी मिला, और उन लोगों ने संदेश दिया कि हम आपके बंधुआ मजदूर नहीं हैं। जो सरकार की आर्थिक नीति है उसके चलते जो छोटे-छोटे व्यवसायी हैं उनको काफ़ी नुकसान हो रहा है। जीएसटी के वजह से नुकसान हो रहा है, ऑनलाइन जो खरीदारी होने लगी है उसके वजह से उनको नुकसान हो रहा है। इसका रोष उनमें था और उनको एक मौका मिला कि उनके समुदाय का आदमी जो है हमारे पार्टी से उम्मीदवार हो गया। ओवैसी को जो वोट आया, ओवैसी के उम्मीदवार को, मुखिया को बारह तेरह बारह हज़ार से ऊपर जो है वोट आया, वो हमारा वोट जो है नुकसान हुआ। इस बात को हम कबूल करते हैं। इतना एक्सपेक्ट हम लोग नहीं कर रहे थे। हम लोगों को अंदाज था कि दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार के अंदर जो है वो उसी के उम्मीदवार जो है सिमट जाएंगे, लेकिन उनको बारह हज़ार वोट मिलेगा ये इसकी उम्मीद हम लोगों को नहीं थी। इसके बारे में हम लोग दिखवाते हैं क्या हुआ, कैसे हुआ, और उस पर हम लोग आगे सतर्क रहेंगे। ये हमको भी मैसेज ये मिला।
क्या लगता नहीं कि ओवैसी के कारण ही आपके Gopalganj को सीट पर हार हुई?
ना, ना तो दिखाई दे रहा है ना भाई कि वोट बारह हज़ार से ऊपर मिल गया। हमने तो कबूल किया ना भाई। हमारी, हमारा अनुमान था कि तीन हज़ार, चार हज़ार के लगभग उसको वोट आएगा, हमारे अनुमान से काफ़ी अधिक वोट आ गया। तो साफ दिखाई दे रहा है उसमें, माने <laughs> विश्लेषण की क्या जरूरत है, वो तो स्पष्ट जो है आंकड़ा ही बता रहा है।